एक गाव में मोहन नाम का किसान रहता था। इस दुनिया में वह बहुत गरीब था। उसके पास एक बहुत छोटा खेत था। उस छोटे से खेत में ही वह खेती करता था। वह जैसे तैसे अपने खेत में काम करता और मजदूरी करके अपना घर चला रहा था। उस दौरान खेत में जुटाई करते वक्त हलके नीचे से एक लकड़ी का बकसा निकला. उस किसान ने धीरे से बक्षे को निकाला. वह कुछ समझ नहीं पाया कि इस बकसे में क्या है. केवल उसने बकसे को उठाकर खेत के बाहर मेड पर रखा दिया. उसने देखा कि यहां बक बहुत सारी रोटिया थी। उस किसान को बहुत आश्चर्य हुआ, किसान ने सोचा कि ये तो जादूई बकसा है। उसमें जो भी चीज डालो वह कई गुना हो जाती है। जो भी वस्तू उस बकसे में डाल रहे थे, वह कई गुना हो रही थी। उसने दोपहर का भोजन किया और फिर हल चलाने लगा। जब शाम को घर आया तो बकसे को अपने साथ ले आया। आज वह किसान बहुत खुश था। क्योंकि उसे लग रहा था कि शायद अब उसकी गरीबी दूर हो सकती है। वह गरीब किसान एक धैर्यवाला व्यक्ति था। कभी भी उस बकसे से जरू उसने सोचा मेरे जमीदारे में किसी भी जादूई वस्तु पर तो मेरा अधिकार होगा। जमीदार के कहने पर उसके आदमी उस किसान को पढ़कर ले आये। उस जमीदार ने किसान को धंकाया और कहा कि तुम्हारा खेत मेरी जमीदारी का हिस्सा है इसलिए उस बकसे पर म तेरा अधिकार है। जमीदार समझने लगा कि यह किसान ऐसे नहीं मानेगा। एक आदमी को भेज कर बकसे की सच्चाई के बारे में पता कर वाया। जब उस मंतरी जी के आदमी को बकसे की सच्चाई पता लग गई तब उसने मंतरी जी को जाकर बताया। मंत्री जी ने तुरंट जमीदार को बुलाया और कहा तुम्हारे पास जो बक्सा है वो तुरंट मुझे दे दो जमीनदार ने मंत्री जी से हाथ जोड़कर निवेदन किया कि कृप्या बक्सा मेरे पास ही रहने दीजिये उस पर मेरा अधिकार है, लेकिन मंत्री जी ने एक नहीं मानी और कहा कि यदि तुम मुझे नहीं दोगे, तो मैं तुम्हारी जमीदारी समाप्त करवा दूंगा, जमीनदार ने दर कर बक्सा सौप दिया, उस बक्से को प्राप्त करने के बाद मंत्री और भी मस्त हो गया, अ राजा को जब पता चला कि यह बक्सा किसी गरीब किसान के खेट से मिला है, तब राजा तुरंट अपने सेनापती के साथ मंत्री के घर गया, और मंत्री से कहा पूरे देश की जमीन पर राजा का अधिकार होता है, इसलिए उस बक्से पर मेरा अधिकार है, तुरंट बक्स मंत्री ने तुरंत राजा की बात मानली और सेनापती को बकसा दिया। उस राजा ने बकसे से सबसे पहले खजाने के धन को बढ़ाया और सुक सुविधाएं बढ़ाई। कुछ दिनों के बाद राजा को बकसे की चिंता होने लगी कि इसे कोई चुराना ले। राजा उस बकसे को हमेशा अपने साथ रखने लगा। एक दिन राजा ने सोचा इस बकसे में ऐसा क्या है। आखिर इसका रहस्य पता किया जाए। उस बकसे का रहस्य जानने के लिए राजा उस बकसे में बैठ गया। बाहर निकला तो उसके जैसे अनेक राजा बाहर आ उसने स्वयम को कोसा और विचार किया कि अगर मैं उस बक्से को जमीन में गाड़ कर रख देता तो बहुत अच्छा होता आज के इस लेक हमने आपको एक गरीब किसान की कहानी बताई है हमें उम्मीद है आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी अगर आपको ये स्टोरी यानी कहानी अच्छी लगी है तो इसे अपने छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों को जरूर सुनाए